नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है Sumit Murari. I hope आप सब अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी और मन तैयारी आप लोग कर रहे होंगे। देखिए, इससे पहले जो मैंने एसआई के लिए स्टार्ट की थी यहाँ सीरीज, आपकी फ्री सीरीज स्टार्ट करी हुई है। इसमें पहले हमने 2015 का जो पेपर हुआ था आपका, ठीक है, एसआई का, वो डिस्कस कर लिया था, जिसके अंदर आपको एक आइडिया मिल गया होगा कि किस टाइप से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। साथ में 2016 में उसके बाद ओनली जो गर्ल्स के लिए यहाँ पे पोस्ट आई थी फीमेल एसआई की, तो आज हम उस पेपर को देखने वाले हैं कि इस पेपर और उस पेपर में कितना डिफरेंस था, क्वेश्चन का लेवल क्या, क्योंकि यहाँ पर भी आपका सेम है, 300 क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, जिसका टाइम 3 घंटे का है, ठीक है। बहुत से बच्चे 2 घंटे कह रहे हैं, मुझे कमेंट में देख रहा था मैं, एक किसी लड़की का मैसेज था। आप लोग एक बार नोटिफिकेशन को देख लीजिए, उसके अकॉर्डिंग तैयारी कीजिए, ठीक है। 3 घंटे का टाइम है, 2 घंटे में तो वैसे भी पॉसिबल नहीं कि 300 क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए मैं एक आप लोगों के बहुत डाउट है, मैंने कमेंट पढ़े हुए हैं, वो मैं संडे को आपके लिए एक वीडियो लेके आऊँगा। बाकी अभी हम चीज़ों को डिस्कस करते हैं। मैं एक बार आपको यहाँ पे प्लेलिस्ट दिखा देता हूँ कि हम किस टाइप से यहाँ पे चीज़ों को कवर कर रहे हैं, ठीक है। देखिए यहाँ, यहाँ पे चैनल की प्लेलिस्ट बनी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी रीजनिंग साथ साथ में ये देखिए रीजनिंग की प्लेलिस्ट बनी हुई है और सा, साथ में कह सकते हैं यहाँ पे वीडियो आ रही है। देखिए 2 चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं यहाँ पे, ठीक है। और साथ में हो सक, साथ में इसी के साथ ही हिंदी की भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, यहाँ पे देख सकते हैं आप, हिंदी की प्लेलिस्ट है ये, 11 वीडियो इसमें आ चुके हैं। और साथ में रीजनिंग के चैप्टर वाइज पहले वीडियो मैंने करवाए थे, आप वो भी देख सकते हैं। और बाकी इकोनॉमी चल रही है, इकोनॉमी के 2 चैप्टर आ चुके हैं यहाँ पे। तो धीरे धीरे हम चीज़ों को कवर करेंगे। uttarakhand मैंने यहाँ पे कवर करवाई हुई है पूरी आपकी, कह सकते हैं कि जो uttarakhand के अंतर्गत जो परीक्षावाणी है, यहाँ पे देखिए परीक्षावाणी के मैंने पूरे 50 लेक्चर में पूरी परीक्षावाणी के चैप्टर वाइज चीज़ों करवाया हुआ है। बहुत से बच्चे वीडियो को देख चुके हैं, देखते हैं 1800 बच्चों ने यहाँ पे वीडियो देखी हुई है, तो इनको भी आप कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो हम अब वीडियो की तरफ बढ़ते हैं अपने। आप प्लेलिस्ट में जाके विंसर वगैरह सब कुछ यहाँ पे देख सकते हैं। और साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है। आपके कोई सजेशन है, आपके कोई डाउट है तो आप कमेंट में बता सकते हैं। साथ में आप Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको लेक्चर की पीडीएफ वगैरह वहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे जो हम फर्स्ट में बात करेंगे। फर्स्ट में हम जीएस से क्वेश्चन करेंगे जिसमें uttarakhand और जीएस दोनों रहेगा। उसके बाद हम रीजनिंग के क्वेश्चन करेंगे, फिर हम मैथ के क्वेश्चन करेंगे और लास्ट में आपका हिंदी क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। पूरा पैटर्न जो है वो यहाँ पे रहने वाला है क्योंकि पेपर है पुराना, ठीक है। चलिए, तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, देहरादून का वाडिया हिमालय संस्थान संबंधित है। जो वाडिया इंस्टीट्यूट है ये किससे रिलेटेड है? खेल से, संगीत, चिकित्सा या फिर भूविज्ञान। तो इसका ऑप्शन नंबर डी है, ये आपका भूविज्ञान से क्या है, रिलेटेड है, ठीक है। ड्रिलिंग तकनीकी संस्थान स्थित है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि जो uttarakhand के अंदर ड्रिलिंग संस्थान है, ठीक है, इसका संबंध आपका किससे हो जाता है। तो ड्रिलिंग संस्थान जो है आपका देहरादून में है, ठीक है। तो इसको भी आप कर, क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ, ठीक है। निम्न में से कौन सा पर्वतपदीय नगर है? ठीक है, ऋषिकेश, काठगोदाम, कोटद्वार या फिर ये सभी। देखिए पर्वतपदी नगर कौन से होते हैं, पहले इसका आंसर हम टिक करेंगे ये सभी। मतलब कहने का मतलब है कि जहाँ पे पर्वत के बाद मैदान का एरिया आता है, तो ऋषिकेश भी है आपका, काठगोदाम भी है, कोटद्वार भी है, साथ में अगर टनकपुर ऑप्शन में होता टनकपुर भी होता आपका, ठीक है। इसको आप क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। चौथा है रामगंगा बांध को के नाम से भी जाना जाता है। जो रामगंगा बांध है आपका, ठीक है, इसको और किस नाम से जाना जाता है, इसको जाता है कालागढ़ बांध के नाम से। किसके नाम? कालागढ़, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। बेसिक क्वेश्चन है uttarakhand के, ऐसा कुछ नहीं है। इस बार भी आपके जो 75 जीएससी क्वेश्चन है उसमें से 30 से 35 क्वेश्चन uttarakhand के आएंगे, तो uttarakhand तो आप इजीली कर लेंगे, परीक्षा वाले आप लोग पढ़ रहे होंगे उसके लिए, ठीक है। ऐसा कुछ इसमें लेने की टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि uttarakhand नॉर्मली पूछता है, ठीक है। ukpsc exam करा रहा है तो आपकी। किसाऊ बांध uttarakhand के किस जनपद में स्थित है? अब किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, किसाऊ बांध की बात कर रहे हैं, तो ये है आपका देहरादून में स्थित है, ठीक है। तो आप लोग कमेंट्स कर बताएंगे किसाऊ बांध कौन सी नदी पे स्थित है, ठीक है। छठा है निम्नलिखित पर्वत शिखरों में से कौन सा uttarakhand में स्थित है, ठीक है। कॉमेट, दूनागिरी, बंदरपुच्छी, आई सभी, ये ऑल ऑप्शन राइट हो जाएंगे यहाँ पे, तो सभी क्या है ये uttarakhand में स्थित है आपके, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है। देखिए यहाँ पे जो है गलत दिया हुआ है मिलान। अब रिसेंट में आपने uttarakhand के एग्जाम में देखा है कि एक नया पैटर्न आ चुका है, यहाँ पे सिंगल लाइन छोड़ के इस टाइप से ये सारणी मतलब कह सकते हैं मिलान वाले क्वेश्चन या स्टेटमेंट में चार क्वेश्चन दे दे रहे हैं, ठीक है। तो इससे क्या हो रहा है कि आपको प्रैक्टिस है कोई, आपको वन लाइन ही नहीं पढ़ना है, बट थोड़ा यह है कि क्वेश्चन का लेवल हाई कर दिया, मतलब इस टाइप से, ठीक है। देखिए अब राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी, ये आपका सही है, बट हमको यहाँ पे क्या करना है, नहीं पूछा गया कौन सा सत्य नहीं है, ठीक है, मतलब असत्य वाले को। uttarakhand राज्य का राज्य खेल बैडमिंटन, देखिए अब यहीं पे आपको समझ में आ गया होगा uttarakhand का राज्य खेल क्या है, बैडमिंटन नहीं है, तो डायरेक्टली यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, ये गलत हो जाएगा। uttarakhand राज्य का राज्य वृक्ष बुरांस है, ये आपका सही है, ठीक है। uttarakhand राज्य का राज्य का राज्य पशु कस्तूरी मृग है, ये भी आपका सही है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आठवां क्वेश्चन है कालसी का शिलालेख संबंधित है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये है सम्राट, जो सम्राट अशोक है उससे रिलेटेड है, ठीक है। शिलालेख है यहाँ पे, कालसी कहाँ है, देहरादून में पड़ता है आपका। नौवां क्वेश्चन है uttarakhand राज्य में राष्ट्रपति शासन कब लगा था। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आर्टिकल 356 है जो अनुच्छेद, उसके अकॉर्डिंग राष्ट्रपति शासन लगता है। अगर किसी स्टेट की मशीनरी खराब हो जाती है तो वहाँ पे क्या करता है कि राज्यपाल क्या करता है, राष्ट्रपति को बोल के वहाँ पे राष्ट्रीय शासन यहाँ पे लगाया जाता है। और uttarakhand में हरीश रावत जी की सरकार थी, ठीक है, 2016 के अंतर्गत, तब यहाँ पे 46 दिन का क्या लगा था आपका, याद रखना 46 दिन का यहाँ पे आपका राष्ट्रपति शासन लग गया था, ठीक है। तो कब लगा था आपका, 27 मार्च 2016 को लगा था, ठीक है। एशिया की सबसे बड़ी कागज की इंडस्ट्रीज कहाँ स्थित है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यह आपकी लालकुआं में है, ठीक है। सेंचुरी पेपर मिल आपके इस बारे में सुना होगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं। uttarakhand के प्रथम राज्यपाल कौन थे? ये क्वेश्चन भी बार बार एग्जाम पूछा जाता है, uttarakhand के राज्यपाल और uttarakhand के मुख्यमंत्री के बारे में। मुख्यमंत्री अलग, देखिए मुख्यमंत्री दो टाइप से पूछा जाता है। एक पूछा जाता है कि uttarakhand पहले मुख्यमंत्री कौन थे, एक थे चुने हुए मुख्यमंत्री पहले कौन थे, ठीक है, इलेक्शन के बाद। तो यहाँ पे देखिए राज्यपाल की अगर बात करते हैं तो सुरजीत सिंह बरनाला जी थे यहाँ पे, ठीक है। चलिए बारहवां है, केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो किसकी बात कर रहा है? केंद्रीय भवन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये है आपका रुड़की में। तेरहवां क्वेश्चन है, uttarakhand में वृक्ष मानव के नाम से जाने जाते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बार बार एग्जाम पूछा जाता है। सुंदरलाल बहुगुणा, विश्वेश्वर दत्त सकलानी या फिर गोविंद बल्लभ पंत जी। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, विश्वेश्वर दत्त सकलानी जी, ठीक है। चौदहवां क्वेश्चन है, चारण नामक उपनाम से कौन जाने जाते हैं? ठीक है, ये भी शिव प्रसाद डबराल जी को यहाँ पे चारण कहा जाता है। ये भी ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। पंद्रहवां क्वेश्चन है, असत्य युग्म का चयन करना है। देखिए फिर से इस टाइप क्वेश्चनों का चलन ज़्यादा हो चुका है, ठीक है। अब असत्य पूछना है, भारतीय प्रबंधन संस्थान, ठीक है, जिसको हम कहते हैं आई I am कहते हैं, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट कहते हैं, ठीक है। इसको याद करना, 2011 बना था ये काशीपुर उधम सिंह नगर में, आपका सही है। अगला देखते हैं, राष्ट्रीय तकनीकी संस्थान देहरादून, तो ये भी आपका क्या है, गलत है, ये आपका सही नहीं है। uttarakhand राज्य का पुलिस मुख्यालय देहरादून में है, ये आपका सही है। भारतीय तकनीकी संस्थान रुड़की में आपको सबको पता ही है, आई I T, ठीक है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे तकनीकी संस्थान, ये आपका देहरादून नहीं है, ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी असत्य है। सोलहवां है, सही युग्म का चयन करना है। कालू मेहरा जी, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी आपके सही है यहाँ पे। शैतान सिंह पर शैतान सिंह परमवीर चक्र, ये भी आपका सही हो जाएगा। भवानी दत्त जोशी जी अशोक चक्र, इनको भी मेरा सही हो जाएगा। तो अब सभी ऑप्शन हमारे क्या है यहाँ पे राइट है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। हिंदुस्तान मशीन टूल जिसको एच एम टी कहते हैं, ठीक है, कारखाना स्थित है। ये रानीबाग आपका नैनीताल में है एच एम टी का कारखाना, और अभी ये बंद है, ये याद रखना, पर है कहाँ पे, नैनीताल में ही है, रानीबाग में, ठीक है। सत्रहवां का हो गया आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अठारहवां है, uttarakhand की प्रथम महिला पुलिस महानिरीक्षक कौन थी? ठीक है, तो कंचन चौधरी भट्टाचार्य, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछता है, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। uttarakhand राज्य, uttarakhand में लोकसभा की सीटें कितनी है? अब देखिए रिसेंट में ही लोकसभा के इलेक्शन हुए हैं, ठीक है, अठारहवीं लोकसभा के इलेक्शन हुए हैं, तो यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। तो uttarakhand में जो सीटें हैं लोकसभा की वो पाँच हैं, जिसमें कुमाऊं की दो हैं और गढ़वाल की तीन है। अब देखिए जो नैनीताल सीट है, अल्मोड़ा सीट है, अल्मोड़ा सीट इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस बार अल्मोड़ा सीट से जो अजय टमटा जी हैं, अजय टमटा जी को यहाँ पे क्या है, जो आपका परिवहन मंत्र, परिवहन मतलब आपका जो हाईवे जो मिनिस्ट्री है, ठीक है, इसके अंतर्गत जो आपकी रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री है, इसके अंतर्गत उनको राज्य मंत्री का दर्जा यहाँ पे मिला हुआ है। इसलिए ये यहाँ क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन से लोकसभा से आते हैं, तो अल्मोड़ा लोकसभा से आते हैं और एस सी रिजर्व है वहाँ, ठीक है, इसको भी याद रखना। और पाँच सीटें हैं, और पूछेगा कि राज्यसभा की uttarakhand में कितनी सीटें हैं, तो राज्यसभा की आपकी तीन सीटें हैं, तो ये भी आपको याद होना चाहिए। राज्यसभा अपर हाउस है और लोअर हाउस आपका कौन सा हो जाएगा, लोकसभा हो जाएगा, ठीक है। I hope आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और uttarakhand के अंदर अगर विधानसभा सीटों की बात करेगा तो सत्तर विधानसभा सीटें हैं जो आपके एमएलए चुन के आते हैं, तो सत्तर विधानसभा की सीटें हैं। विधान परिषद uttarakhand में नहीं है, ठीक है। भारत के अंतर्गत छह राज्यों में ही क्या है, विधान परिषद है यहाँ पे। डन, क्लियर होगा आपको। चलिए बीसवां है, निम्न में से कौन सा संस्थान देहरादून में स्थित है? भारतीय रक्षा अकादमी सही है, भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान सही है, डिफेंस इलेक्ट्रॉनिक्स एप्लीकेशन डेवलपमेंट ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछे गए थे और इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि आपके देख सकते हैं तीन घंटे का पेपर है तो ज़्यादा टफ पेपर नहीं आएगा, नॉर्मली पेपर आएगा, क्योंकि यहाँ पे मैथ और रीजनिंग के अंदर आपको ज़्यादा फोकस करना है, उसी में टाइम ज़्यादा जाएगा, ठीक है। बाकी हिंदी और जीएस को आप आसानी से एक घंटे चालीस या पचास मिनट में आराम से आप एक सौ पचहत्तर क्वेश्चन ईजिली कर सकते हैं, बट टाइम को लगने वाला है आपको मैथ और रीजनिंग में लगने वाला है, ठीक है। तो पहले आप हिंदी करेंगे, पहले आप जीएस करेंगे, हिंदी करेंगे, देन आपको रीजनिंग करना है, देन लास्ट में आपको मैथ करना है, ठीक है। क्लियर, आगे बता दूंगा मैं, अभी तो बहुत टाइम है। uttarakhand विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है। देखिए पहले ये नामित किया जाता था एंग्लो इंडियन समुदाय से, बट अब इसको हटा दिया गया है, 2019 में अमेंडमेंट किया गया, ठीक है। आप लोग कमेंट में बताएंगे वो कौन सा कस्टम अमेंडमेंट था, एक सौ चारवां था, एक सौ पाँचवां था, एक सौ छठा था, एक सौ चारवां था, ठीक है, तीन या जितने भी आप बताएंगे कि कौन से कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा यहाँ पे इस चीज़ को हटा दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे कोई भी नामित नहीं किए जाते हैं एंग्लो इंडियन समुदाय से, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है बाईसवां, uttarakhand के प्रथम मुख्य सचिव थे। अब प्रथम मुख्य सचिव uttarakhand के कौन थे? अजय विक्रम सिंह जी थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गलत युग्म का चयन करना है फिर से यहाँ पे, नंदा देवी नेशनल पार्क उत्तरकाशी। अब देखिए, अब यहाँ पे क्वेश्चन को देखते हैं आपको लग रहा होगा नंदा देवी नेशनल पार्क आप उत्तरकाशी में नहीं है, हमको गलत पूछा गया था तो गलत हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा ए। आगे हम चेक कर लेते हैं बाकी नॉलेज के लिए। अस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पिथौरागढ़ सही है, Jim Corbett national park Nainital सही है, Binsar wild life sanctuary Almora ये भी आपका सही है, ठीक है। अब पूछेगा कि सोना नदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है, ठीक है, तो ये आपकी सोना कहाँ से है, पौड़ी से है, ठीक है। मैंने याद करवाया आपको, ये सोना पौड़ी से है, ठीक है। चौबीसवां क्वेश्चन है, हरिद्वार का प्राचीन नाम क्या है? ये है, ये नाम था आपका मायावती या गंगाद्वार। माया क्षेत्र कहा जाता है, मायावती नहीं कहा जाता, मायावती नहीं कहते उसको, ठीक है, गंगाद्वार कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी चौबीस का यहाँ पे बी यहाँ पे राइट हो जाएगा, ठीक है। पच्चीसवां है, सही युग्म का चयन कीजिए। देखिए इंदिरामणि बरोडी का अन्य नाम uttarakhand के गांधी के नाम से जाने जाते हैं, ये आपका सही है। बद्रीदत्त पांडे का अन्य नाम क्या है? कुमाऊं केसरी, इनके द्वारा कुमाऊं का इतिहास भी बुक लिखी गई है, ठीक है। भारत के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे और साथ में एक लेखक भी थे। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, कमलेश्वर मंदिर स्थित है uttarakhand के अंतर्गत, कमलेश्वर मंदिर है, तो ये कहाँ पे है? श्रीनगर गढ़वाल में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध महा प्रसिद्ध महाकवि कालिदास की रचना मेघदूत का गढ़वाली भाषा में किसने अनुवाद किया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, एक एग्जाम पूछा जाता है, तो आचार्य धर्मानंद जमलोकी जी ने इसके द्वारा किया गया है, ठीक है। भुवनेश्वरी महिला आश्रम स्थित है, जो भुवनेश्वरी महिला आश्रम है ये कहाँ पे है? अंजनी सैन टिहरी गढ़वाल में स्थित है, ठीक है। उनतीसवां क्वेश्चन है, अल्मोड़ा मुद्राएं किस साम्राज्य से संबंधित हैं? तो जो अल्मोड़ा की मुद्राएं हैं ये हैं आपकी कुणिंद्र राजवंश से संबंधित है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप याद कर सकते हैं।
तीसरा क्वेश्चन है यहाँ पे, ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक कौन है? किसकी बात कर रहे हैं हम? ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल जो पुस्तक है उसके जो पुस्तक के लेखक हैं ये आपके कौन है? ये है आपके डॉक्टर आर एस टोलिया जी हैं। निम्न में से कौन रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से संबंधित? आप देखिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है, इसका सब बता देता हूँ, इसको एशिया का नोबेल प्राइज कहा जाता है, ठीक है। तो ये uttarakhand के कितनी विभूतियों को दिया है? दो लोगों को आज तक दिया हुआ है, तो दीप जोशी और किसको दिया हुआ है? दूसरा चंडी प्रसाद भट्ट जी को। तो ए एन बी दोनों क्या हो जाएंगे यहाँ पे, राइट हमारे हो जाएंगे, ठीक है। बत्तीसवां क्वेश्चन है, सही युग्म का चुनाव करना है। खटीमा तहसील चंपावत में नहीं, डायरेक्टली गलत हो जाएगा आपका, क्योंकि उधम सिंह नगर में आता है। गैंडसैंण तहसील चमोली, ये आपका सही हो जाएगा। बैताल घाट तहसील नैनीताल, तो इसमें से आपका कौन सा सही है? तो इसमें से आपका option number B and C आपके क्या हो जाएंगे यहाँ पे, राइट हो जाएंगे, क्योंकि आपका ये भी क्या है, सही है, ठीक है। uttarakhand की द्वितीय आधिकारिक भाषा क्या है? तो द्वितीय आधिकारिक भाषा uttarakhand की संस्कृत है, 2010 में इसको एक्सेप्ट किया था गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। अब देखिए 33 क्वेश्चन क्या थे आपके uttarakhand के थे, तो 35 इस बार भी लेके चलिए, बाकी जो 40 क्वेश्चन होंगे वो आपके जीएस के आएंगे, ठीक है। पैटर्न सेम है, कोई इसमें चेंजेस नहीं है। वर्ष 2022 में गुजरात में राष्ट्रीय खेल, ठीक है, आयोजित हुए थे, कौन से थे? अब देखिए, अब ये क्वेश्चन उस टाइप पे जो पूछा होगा ये करंट का क्वेश्चन होगा, तो यहाँ पे अभी मैं करंट का क्वेश्चन कितने पूछ रहे हैं इस हिसाब से नए क्वेश्चन डाले हुए हैं यहाँ पे, ठीक है। आप ये मत सोचना कि सर पेपर 2016 करवा रहे हैं और करंट अफेयर 2022 का डाल रहे हैं, ठीक है। वो आपको एक आइडिया देने के लिए, क्योंकि इतना पुराना करंट अफेयर तो आएगा नहीं सेम टू सेम, बाकी इसलिए मैं आपको ये आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। तो जो गुजरात में हुए थे वो आपके कौन से थे? तो ये थे आपके छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल थे। सैंतीसवें गोवा में हुए 2023 में, यहाँ पे याद रख लो। 2024 में आपके uttarakhand में होने वाले थे राष्ट्रीय खेल अपने uttarakhand में, ठीक है। बट अभी पेरिस ओलंपिक की वजह से इनको पोस्टपोन कर दिया गया है। अब 2025 में अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल कहाँ पे होंगे? uttarakhand में होंगे। क्लियर है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 10 दिसंबर को हम इंटरनेशनल जो ह्यूमन राइट्स डे होता है इसको हम सेलिब्रेट करते हैं यहाँ पे। डन। थर्टी सिक्सवां क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय क्या है? जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है इसका हेडक्वार्टर the Hague में है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी याद रखना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश सेवानिवृत्ति की एज क्या होती है? जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश होते हैं, ठीक है, तो उनकी जो सेवानिवृत्ति जो रिटायरमेंट एज होती है वो आपकी क्या रहती है? 65 ईयर रहती है, ठीक है। निम्न में से गुरु नानक का जन्म स्थल कौन सा है? जो गुरु नानक जी थे इनका जो जन्म, ये इनका जो जन्म स्थान पूछा गया है, तो ये क्या है आपका? ननकाना साहिब। कहाँ पे आपका? ननकाना साहिब, ठीक है। उनचालीसवां क्वेश्चन है यहाँ पे, अलीपुर बम केस में शामिल थे, ठीक है। जो अलीपुर बम केस हुआ था स्वतंत्रता के टाइम की बात चल रही है, जो स्वतंत्रता आंदोलन चल रहे थे उस टाइम पे, ठीक है। तो इसमें जो जतिन दास थे, ठीक है, इनके द्वारा यहाँ पे फेंका गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसने व्यक्तिगत सत्याग्रह आरंभ किया था? ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछता है व्यक्तिगत सत्याग्रह आरंभ करने वाले पहले सत्याग्रही यहाँ पे कौन थे? तो ये थे आपके महात्मा गांधी, याद रखना, ठीक है। अगला है, आर्य समाज की शुरुआत की थी, जो आर्य समाज था इसकी शुरुआत किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती। अब आप लोग कमेंट्स में बताएंगे, ठीक है। मैंने इससे पहले हिस्ट्री की क्लास में बताया हुआ है कि आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी, ठीक है, ये आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
बयालीसवां क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम बैठक कहाँ पे हुई थी? ठीक है, जो आपका इंडियन नेशनल कांग्रेस है, आईएनसी, ये कब बना था? ये बना था अठारह सौ पिचासी में बना था। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसकी जो प्रथम बैठक हुई थी ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी आपके मुंबई में। कहाँ पे हुई थी? मुंबई में हुई थी। ठीक है, इंडियन मिरर समाचार पत्र कहाँ से प्रकाशित होता था? जो इंडियन मिरर नाम से समाचार पत्र है, न्यूज़पेपर है, इसे ये प्रकाशित कहाँ से होता है? तो ये होता है आपका कलकत्ता से। ठीक है, डब्ल्यू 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 का विस्तृत रूप क्या है? World wide web. Option number क्या हो जाएगा? वर्ल्ड वाइड वेब हो गया। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। पैंतालीसवां है, वर्ष 2022 के लिए किस देश ने सुल्तान अजलाइन शाह कप जीता है? अब देखिए, ये पहले उस टाइम क्वेश्चन पूछा होगा तो ये स्पोर्ट्स रिलेटेड कोई क्वेश्चन होगा, तो यहाँ पे नया क्वेश्चन डाल दिया है, तो ये जीता गया था आपका मलेशिया के द्वारा। ठीक है, छियालीसवां है, होपमैन कप का संबंध किस खेल से है? अब देखिए, ये ये जो टर्मिनोलॉजी होती है स्पोर्ट्स वगैरह की, यूके ट्रिपल एस सी अभी पूछ भी रहा है, एल टी के अंदर भी उन्होंने सिलेबस डाला हुआ है, तो क्वेश्चन स्पोर्ट्स से पूछता है। ठीक है, बुक्स एंड ऑथर स्पोर्ट्स तो आपको पढ़ने पड़ेंगे। ठीक है, रिसेंट में करंट अफेयर वगैरह है। अब यहाँ पे होपमैन कप है, इसका संबंध हो जाता है आपका लॉन टेनिस से। किससे होता है? लॉन टेनिस। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, दुर्गा ठाकुर किस खेल की आउटडोर अंपायर हैं? ठीक है, कौन? Durga Thakur. Football, cricket, hockey या इनमें से कोई नहीं। इनका संबंध है आपका हॉकी से है। अड़तालीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं आपके भारत में अभी रिसेंट में? आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं और अट्ठाईस क्या है? राज्य हैं। ठीक है, अब यहाँ पे पूछा गया है कि यहाँ पे सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है करके यहाँ पे बात की हुई है, तो ये है आपका चंडीगढ़, जो ये रिसेंट इनमें दिए हुए हैं, इनमें सबसे बड़ा है चंडीगढ़ है। ठीक है, ठीक है, त्रिपुरा आपका क्या है? यूटी नहीं है, ये स्टेट है। ठीक है, विजन 2020 फॉर इंडिया दस्तावेज संबंधित है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। ठीक है, विजन 2020 जो फॉर इंडिया जो दस्तावेज आया था, इसका संबंध था आपका आर्थिक विकास से, क्या था? इकोनॉमिक डेवलपमेंट से था। ठीक है, लुम्बिनी जो कि महात्मा बुद्ध का जन्मस्थल है, वह निम्न में से किसके अभिलेख से निश्चित होता है? ठीक है, मतलब आप कहने का मतलब यह है कि कौन सा अभिलेख है जिसमें लिखा हुआ है कि जो लुम्बिनी है वो महात्मा गांधी का, सॉरी महात्मा बुद्ध, not Mahatma Gandhi, ठीक है, महात्मा बुद्ध का यहाँ पे जन्मस्थल है। ठीक है, तो इसके बारे में बोला गया था आपका अशोक का जो शिलालेख है, अभिलेख है, उसमें बात की हुई है। ठीक है, उसी से हम एविडेंस मिलते हैं। इक्यावनवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक दक्षिण एशिया का सर्वाधिक नगरीकृत देश है? अब किसकी बात कर रहा है? दक्षिण एशिया का नगरीकृत देश की यहाँ पे बात कर रहा है। तो ऑप्शन में देख के लग रहा होगा आपका, तो ये हो जाएगा सर्वाधिक बोल रहा है तो भूटान हो जाता है। ठीक है, भारत भी इतना नागरिक नहीं है जितना कि आपका भूटान है यहाँ पे। डायरेक्ट क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में उच्चतम लिंगानुपात वर्ष 2001 की जनगणना में है? मतलब कहने का मतलब है जो सेक्स रेशियो है उच्चतम लिंगानुपात 2011 की जनगणना थी, इसके अकॉर्डिंग कौन टॉप में है?
ठीक है, तो इसमें दिया हुआ है तमिलनाडु, उड़ीसा, बिहार और हरियाणा। देखिए सबसे कम आपका हरियाणा का था, ठीक है, और यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो इसके अकॉर्डिंग जो है वो आपका तमिलनाडु का है, याद रखना, ठीक है। ऑप्शन में दिया हुआ है, नहीं तो वैसे भी किसका है, केरला का है, ठीक है। रेड क्लिप लाइन सीमा, रेड क्लिप देखिए रेड से याद रखो, रेड लाइट हम कहते हैं, रेड मतलब खतरे की घंटी होती है, ठीक है, रेड। तो भारत और पाकिस्तान के बीच में हमेशा क्या होता है, कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है। तो भारत और पाकिस्तान के बीच में क्या है, रेड क्लिप लाइन है। अगर पूछेगा मैकमोहन रेखा किसके बीच है, तो मैकमोहन लाइन जो है आपकी भारत और चीन के बीच में है, ठीक है, क्लियर है आपको। चौवनवा क्वेश्चन है यहाँ पे, निर्वाचन आयुक्त हटाया जा सकता है। जो निर्वाचन आयुक्त होते हैं, ठीक है, अब ये एग्जाम में पूछ भी सकता है क्योंकि लोकसभा के इलेक्शन में है तो इलेक्शन कमीशन जो है आपका काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था, ठीक है। तो इनको जो हटाने का जो पावर है वो किसके पास है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर राष्ट्रपति द्वारा परामर्श देंगे। जो निर्वाचन मुख्य, देखिए भारत में अभी क्या है, तीन तीन बॉडी की, तीन लोगों की मेंबर बॉडी है क्या इलेक्शन कमीशन के अंतर्गत, एक चीफ इलेक्शन कमीशन होता है, दो उसके आयुक्त होते हैं, ठीक है। अभी आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे uttarakhand के जो सचिव रहे थे अभी रिटायर रिटायर हो चुके थे वो, ठीक है, उसके बाद उनको यहाँ पे आयुक्त किया गया है, उनका नाम क्या था, ठीक है। अब आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे आप अभी भारत के जो चुनाव आयुक्त कौन है, चीफ, ठीक है, उसके बाद उसके दो आयुक्त हैं वो भी कौन, तीनों का नाम लिखिए आप कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलिए कमेंट सेक्शन कमेंट बताना, और ये करंट अफेयर क्वेश्चन है तो आपको ये पता होने चाहिए, ठीक है। पचपनवा क्वेश्चन है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे, ठीक है। तो यहाँ पे संवैधानिक सलाहकार के बारे में अगर बात कर रहे हैं तो ये थे आपके बी एन राव थे, ठीक है। ट्राइसम एक कार्यक्रम है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ट्राइसम के बारे में बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। इसका संबंध है ग्रामीण विकास किससे है, जो कह सकते हैं कि रूरल डेवलपमेंट है उससे रिलेटेड ये ट्राइसम एक कार्यक्रम शुरू किया गया था भारत सरकार के द्वारा, ठीक है। प्लानिंग कमीशन के थ्रू ये आया हुआ था। अगला क्वेश्चन है सत्तावनवा क्वेश्चन, भारत सरकार में वर्तमान 2023 में केंद्रीय गृह मंत्री कौन है? ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। और अभी आपका देख सकते हैं 2024 में नई कैबिनेट बनने के बाद भी यहाँ पे क्वेश्चन सेम, सेम अमित शाह जी को यहाँ पे क्या बनाया गया है, केंद्रीय गृह मंत्री बनाया गया है। राजनाथ सिंह जी क्या है आपके डिफेंस मिनिस्टर हैं, निर्मला सीतारमन जी क्या है आपकी, ये आपके फाइनेंस मिनिस्टर है, और स्मृति ईरानी जी काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये आपकी अमेठी सीट हार गई थी यूपी के अंदर, ठीक है। तो ये न्यूज़ में भी थी और ये इनको अब ये हार गई है तो अब इनके पास कोई पद नहीं है और ये अभी कुछ मिनिस्टर वगैरह कुछ भी नहीं है, ठीक है। चलिए अट्ठावनवा क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष मात्रक किसका है? तो ये है आपका दूरी का मात्रक है। किसका मात्रक है आपका? दूरी का मात्रक है, ठीक है। भारतीय संविधान के पिछड़ा वर्ग आयोग निहित है। भारतीय संविधान में कह रहा है कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत जो पिछड़ा वर्ग आयोग है ये निहित किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका संबंध है आपका अनुच्छेद जो आर्टिकल 340 है उसके अंतर्गत चीज़ें दी हुई हैं, ठीक है। क्लियर है आप लोगों को, ठीक है। अब देखिए पॉलिटी, आप कहने का मतलब यह है कि जो पॉलिटी है उसके अंदर किस टाइप क्वेश्चन पढ़ने हैं, आर्टिकल तो पढ़ने ही पढ़ने हैं आपको, ठीक है। निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र पर औरंगजेब को कुशलता प्राप्त थी? अब ये, ये तो आपको याद ही होगा, वीणा काफ़ी ज़्यादा न्यूज में आता है ये, ठीक है। मतलब न्यूज में तो आता नहीं है, मतलब हमेशा हिस्ट्री के अंदर क्वेश्चन बनता है, ठीक है, ऑलमोस्ट सबको पता ही होता है। इकसठवां क्वेश्चन है, कौन से यूरोपियन व्यापार हेतु भारत में पहले आए थे? अब व्यापार की बात कर रहा है, यूरोपियन जो थे यूरोप से पहले कौन आए थे? डच आए थे, अंग्रेज, फ्रांसीसी या फिर पुर्तगीज आए थे? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फर्स्ट आए थे पुर्तगाल, पुर्तगाली आए थे। अब यहाँ पे एक ट्रिक बताई थी मैंने आपको, पैसा दे भाई दे फास्ट, इसका मतलब ये है पुर्तगीज, डच, ब्रिटिश, डेनिश और फ्रेंच आए थे। क्लियर है आप लोगों को? अब इसमें प्रॉब्लम आपको नहीं होनी चाहिए, इसलिए देखिए पुर्तगाल मैंने ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी किया है, तो पैसा दे भाई दे फास्ट, इसको याद कर लेना, P D B D F, ठीक है। बासठवां क्वेश्चन है, अठारह सत्तावन के विद्रोह में असम के नेता कौन थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो असम जो अठारह सत्तावन क्रांति हुई थी, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस को बोला जाता है, तो इस टाइम पे हर जगह से कोई ना कोई एक उठे हुए थे, ठीक है, नेता के मतलब एक कह सकते हैं लीडर के तौर पे। तो यहाँ पे बात कर रहे हैं कि असम से यहाँ पे कौन थे करके, तो असम से थे आपके दीवान मुनीराम दत्त थे, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी याद रखना, ठीक है। चलिए, विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पे है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और भारत के अभी इसके जो विश्व बैंक के जो मेन का अधिकारी हैं, कार्यकारी अधिकारी हैं, ठीक है, वो भारत के ही हैं, तो बताइए उनका नाम क्या है यहाँ पे। और इसका हेडक्वार्टर की अगर मैं बात करता हूँ तो इसका हेडक्वार्टर आपका वॉशिंगटन डीसी में है। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पे है? किसकी बात कर रहे हैं? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे हैं। विश्व व्यापार संगठन की जब बात करेंगे तो इसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा जेनेवा में हो जाएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट बॉडी है ये भी। मूत्र का पीएच मान कितना होता है? ठीक है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, साइंस के अंतर्गत क्वेश्चन पूछ लेते हैं ये वाले, ठीक है। तो ये होता है छः होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पृथ्वी पर उपलब्ध सबसे कठोरतम तत्व कौन सा है? देखिए ये आपका हो जाएगा हीरा हो जाएगा, ठीक है। अगला है सिक्सटी सेवन, लंदन में India home rule home rule society का आरंभ किसने किया था? ये क्वेश्चन भी आपका इंपॉर्टेंट बनता है हिस्ट्री के अंतर्गत, ठीक है। तो ये किया गया था श्यामा श्यामाजी कृष्ण वर्मा जी के द्वारा लंदन में इंडिया होम रूल सोसाइटी की स्थापना यहाँ पे की गई थी, ठीक है। सिक्सटी एटवां क्वेश्चन है, the man who divided India, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, ठीक है। इस बुक के जो लेखक है वो आपके कौन है? तो यह है रफीम जकारिया जी। कौन है? रफीक रफीक जकारिया, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, मुगल सेना की गढ़वाल में हार कब हुई थी? इसकी बात कर रहा है, मुगल सेना की बात कर रहा है यहाँ पे, तो इसकी हार कब हुई थी? ये हुई थी सोलह सौ पैंतीस में। बायोगैस का मुख्य घटक क्या है? ठीक है, जो बायोगैस है उसका मुख्य घटक आपका क्या हो जाएगा? तो ये हो जाता है आपका मीथेन। क्या हो जाता है आपका? मीथेन हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन खून का थक्का बनने के लिए इंपॉर्टेंट है? तो विटामिन के याद रखना हमेशा, विटामिन के क्या करता है? खून का थक्का बनाता है। आपका जैसे कट जाता है, कुछ हो जाता है तो ब्लड आता है तो वो थक्का जो देखा जम जाता है थोड़ी देर बाद, ठीक है। तो विटामिन के की वजह से क्या होता है? जमता है। निम्न में से कौन सा तत्व रेडियो एक्टिव नहीं है? ठीक है, तो रेडियो एक्टिव इनमें से कौन सा नहीं है? जिरकोथोरिया, ठीक है, जिरकोथोरियम, ठीक है। बाकी यूरेनियम, थोरियम और प्लूटोनियम आपने पढ़ा ही होगा, ये रेडियो एक्टिव तत्व है, बाकी जिरकोथोरियम आपका नहीं है। विश्व कविता दिवस कब मनाया जाता है? अब देखिए इससे एक चीज आपको आइडिया लग रहा होगा, जो डे है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको डे भी यहाँ पे याद करने पड़ेंगे, तीन से चार क्वेश्चन यहाँ पे दिख चुके हैं डे रिलेटेड। तो विश्व कविता दिवस की अगर हम बात करेंगे तो ये होता है इक्कीस मार्च को।
इलेक्ट्रिक बल्ब का फिलामेंट बना होता है, टंगस्टन से बना होता है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब बेसिक क्वेश्चन है, डाल देते हैं ऐसे, ठीक है, साइंस के अंतर्गत। हंसाने वाली गैस के, अब देखिए लाफिंग गैस के बारे में भी एग्जाम में पूछा जाता है, लाफिंग गैस कौन सी है आपकी, तो ये होती है आपकी नाइट्रस ऑक्साइड, याद कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। लेंस की पावर को नापा जाता है, जो लेंस होता है इसको नापते हैं आप डायोप्टर में, किसमें नापते हैं, डायोप्टर में इसको नापा जाता है, ठीक है। तो ये थे हमारे sixty six, seventy six question थे जो वो जीएस के क्वेश्चन थे, ठीक है, जिसमें uttarakhand प्लस जीएस दोनों आ गए। अब इसके बाद आपके यहाँ से लेके डेढ़ वन ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन होंगे, वो आपके मैथ और रीजनिंग के रहेंगे, ठीक है। अब देखिए मैंने आपसे पहले कहा था कि अगर मैं यहाँ मैथ कराऊंगा, मेरे पास स्पेस भी नहीं है, मैंने जो पीडीएफ बनाई है इसके अंतर्गत, और मैं यहाँ करूँगा तो वीडियो काफ़ी चार पाँच घंटे की हो जाएगी, क्योंकि मैथ में आपको पता है धीरे धीरे चलेंगे, समझाना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं रीजनिंग के मेन मेन जो क्वेश्चन एक आइडिया दे, दे रहा हूँ यहाँ पे आपके, बाकी जल्दी आपके लिए इसमें जो रीजनिंग का अलग से पचास क्वेश्चन जो है उसकी एक अलग से वीडियो आएगी, ठीक है, और साथ में जो इसके मैथ के क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव उसकी अलग से वीडियो आएगी, ठीक है। उससे क्या होगा कि आप लोगों को आइडिया मिल जाएगा। अब यहाँ पे हम जीएस को ही देखते हैं और हिंदी को देखते हैं, ठीक है। और मैं जहाँ पे एक बार आपको आइडिया दे रहा हूँ साथ में, इसी के साथ साथ में आप लोग अगर कंटिन्यू बैठे हैं इसको देख रहे हैं तो एक आइडिया मिल जाएगा कि आपको किस टाइप से क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो बाकी मैं एक अलग से वीडियो लाऊंगा तो उसमें अभी आपको आइडिया मिल जाएगा, और वहाँ पे क्या होगा आपके सेवेंटी फाइव क्वेश्चन हर चैप्टर से कवर हो जाएंगे, तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि दस चैप्टर है, बारह चैप्टर मैथ के जो हैं, मतलब जितने भी चैप्टर है उसमें से कहाँ से कितने क्वेश्चन यहाँ पे डाल रहा करके, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, देखिए जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, ये आपका दिया हुआ है, तो इसमें एक आइडिया देखिए, कथन वाला दिया हुआ है, जो सेवेंटी एट से लेकर एटी टू क्वेश्चन देखते हैं हम, ये किस टाइप से दिए हुए हैं, ठीक है। देखिए ये इसमें आपके निष्कर्ष वाले क्वेश्चन है, ठीक है, ये क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, तो इनको एक बार हम लोग क्या करेंगे देख लेते हैं। देखिए क्या बोला है, कथन और निष्कर्ष। आपको आइडिया पता होगा कि इस क्वेश्चन में कैसे बनते हैं। इसमें क्या होता है, केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है, केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है, न तो निष्कर्ष एक अनुसरण कर रहा है और न दो कर रहा है, मतलब दोनों गलत है मतलब, और निष्कर्ष एक और दो दोनों अनुसरण कर रहे हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, तो आपको ये एक यहाँ पे आइडिया लेना पड़ेगा, ठीक है। देखिए कथन क्या दिया हुआ है, इसको थोड़ा ध्यान से देखना आप लोग। चलिए थोड़ा ना ये चिड़िया जो है ना वो बहुत परेशान कर देती हैं, ठीक है। तो चलिए, सभी ईमेल मैसेज हैं, कुछ मैसेज पत्र हैं। कहने का मतलब ये कह रहा है कि सभी जो मेल हैं, मतलब मेल ईमेल जो होते हैं, ठीक है, वो मेल नहीं, ईमेल समझना ईमेल जो होते हैं, कुछ मैसेज, सभी ईमेल मैसेज हैं, सभी ईमेल क्या है आपके मैसेज है, अंदर ईमेल वाला हो गया, ये मैसेज वाला हो गया, ठीक है। कुछ मैसेज पत्र है, अब कुछ मैसेज जो है आपके ये क्या है, पत्र है, पेपर है, ठीक है। देखिए मैसेज के अंदर, बट यहाँ पे देखिए ईमेल नहीं है, ठीक है, ऐसा बोला गया है। अब देखिए कम से कम कुछ पत्र ईमेल है। अब आपको यहाँ पे लग रहा है कि कुछ नहीं, क्योंकि देखिए निष्कर्ष एक नहीं करेगा, क्योंकि ईमेल के अंतर्गत पत्र नहीं आया है, तो ये पहला आपका कुछ पत्र ईमेल है नहीं, गलत हो जाएगा। कुछ मैसेज ईमेल नहीं है, अब कुछ मैसेज ईमेल नहीं है, नहीं ये भी गलत है क्योंकि हैं कुछ तो, इसलिए ये भी गलत। तो कहने का मतलब है यदि न तो निष्कर्ष ए और नहीं इसका दो अनुसरण कर रहे हैं, दोनों अनुसरण नहीं कर रहे हैं, दोनों गलत है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा मैं क्या कह रहा हूँ। तो इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। क्लियर हुआ ठीक है, क्लियर नहीं हुआ कोई बात नहीं, अभी मैं एक आइडिया दे रहा हूँ जिसको समझ में आ गया, ठीक है, नहीं तो आगे जो मैं वीडियो लेके आऊँगा रीजनिंग की क्लास जो वहाँ पे और चीज़ें क्लियर कर दूंगा। देखिए सेकंड क्वेश्चन है, सभी तंबू के बिने हैं, सभी तंबू के बिने हैं, सभी के बिने मकान है। ठीक है, मतलब कहने का मतलब यह है कि सभी तंबू के बिने हैं, तंबू के बिने हैं, सभी के बिने मकान है, सभी के बिने मकान भी है, इस टाइप से बनेगा। ठीक है, अब निष्कर्ष कह रहा है सबू सभी तंबू मकान है, क्या है आपके, सभी तंबू मकान है। हाँ, अनुसरण एक देखिए सभी मकान भी तंबू के अंदर आ रहे हैं, अनुसरण एक कर रहा है। अगला पढ़ते हैं, सभी मकान तंबू है, नहीं सभी मकान तंबू नहीं है यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, और निष्कर्ष एक ही करेगा तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यदि केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है। ठीक है, आपको क्लियर हो रही होंगी चीज़ें। जैसे अस्सीवा क्वेश्चन दिया हुआ है, सभी घड़ियाँ जूते हैं, सभी घड़ियाँ क्या हैं, जूते हैं। ठीक है, कुछ घड़ियाँ छल्ले हैं, अब कुछ घड़ियाँ क्या हैं, छल्ले हैं। ठीक है, अब क्या करें, कुछ छल्ले जूते हैं। ठीक है, ये तो अनुसरण कर रहा है, देखिए कुछ छल्ले जूते हैं, सभी छल्ले जूते, सभी नहीं है, देखिए कुछ हैं, तो ऑप्शन ये भी गलत, तो पहला सही, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी देखिए ए सही हो जाएगा, केवल एक ही अनुसरण यहाँ पे हमारा करेगा। ठीक है, तो आपको क्लियर हो रही होंगी चीज़ें। तो मैं अभी आगे बढ़ता हूँ, एक आइडिया दे दिया आपको किस क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो बाकी मैं आगे जो वीडियो आएगी उसमें करवा दूंगा चीज़ें। अब देखिए यहाँ पे तिरासीवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रत्येक प्रश्न में नीचे चार आकृतियाँ दी हुई हैं, तीन आकृतियाँ एक निश्चित प्रकार के समान है और एक समूह के रूप में है, निम्नलिखित में से कौन सी एक आकृति इस समूह के संबंधित नहीं है। मतलब कह रहा है कि ये चार दी हुई है, एक दो तीन चार, इसमें एक समान है, तीन समान है, एक अलग है, तो हमको एक ही का यहाँ पे क्या करना है, उसको यहाँ पे चूज करना है। ठीक है, देखिए तिरासी में क्या कह रहा है, आपको यहाँ पे एक चीज़ लग रहा होगा, देखिए यहाँ पे सब सेम है, बट यहाँ पे अंदर आपको बेसिक चीज़ दिख रही होगी, इसके अंतर्गत अंतर्गत देखिए यहाँ पे एक एरो यहाँ आ रहा है, एक एरो यहाँ आ रहा है। ठीक है, अगले वाले में देखिए एरो यहाँ चले गया, फिर एरो यहाँ चले गया है। ठीक है, अब अगले वाले में देखिए यहाँ पे एक ही एरो है, यहाँ दो एरो आ रहे थे, यहाँ पर भी दो एरो थे अंदर, अब देखिए यहाँ पर और यहाँ पर भी दो एरो हैं, इसलिए सी हमारा गलत हो जाएगा, इसमें एक ही एरो है, दो एरो होने चाहिए थे। क्लियर है आप लोगों को? ठीक है, चलिए चौरासीवां है, देखिए चौरासी में क्या होगा, अब यहाँ पे कुछ ना कुछ आपको देखिए एक चीज़ आपको दिख रही होगी, ये जो स्टार है, देखिए क्वेश्चन को देखते लगे स्टार आपके क्रॉस मारे हैं, ये देखिए यहाँ पे, ठीक है, यहाँ यहाँ क्रॉस मारे इस टाइप से, बट यहाँ पे स्टार आपका सीधे आ गया है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे अलग हो जाएगा सबसे। ठीक है, चलिए अगला देखिए, अगले में क्या कह रहा है, देखिए क्रॉस आ रहा है, मतलब दो लाइन क्रॉस कर रही है एक दूसरे को। अब यहाँ पे क्या है, इस लाइन से लाइन आ चुकी है, तो ये आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि इनमें आपको एक दूसरे को क्रॉस कर रहा है, यहाँ पे देखिए क्रॉस नहीं हो रही है, इस टाइप से लाइनें हो रही है। ठीक है, बहुत सिंपल क्वेश्चन होते हैं ये वाले और आसान होते हैं। ठीक है, आप जब प्रैक्टिस करेंगे तो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखिए अब यहाँ पे क्या हुआ है, देखिए यहाँ पे आपका एक ब्लॉक बन रहा है अंदर, इसमें भी आपके सब क्लोज हो रही है, यहाँ पर भी रेखाएं आ रही है, बट यहाँ पे एक तीन ही रेखाएं आ रही हैं। ठीक है, तो ये आपका क्या हो गया, अलग हो जाएगा।
सतासीवा क्वेश्चन है, देखिए सतासी क्वेश्चन में क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए सर्कल था, इसके अंदर चार लाइन थी, फिर यहाँ पे आपका इस टाइप से ब्लॉक बना एक, इसमें लाइन थी, तो यहाँ पर भी क्या है कॉर्नर को आ रही है, बट यहाँ पे देख सकते हैं आप यहाँ पे नीचे साइड बन रहा है, तो ये आपका गलत हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो अब देखिए अट्ठासी से और नवासी क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि प्रत्येक प्रश्न में बताए कि प्रश्न आकृति टुकड़ों का कौन सा आकृति बन सकती है। प्रश्न आकृति में से कौन सी, मतलब ये जो आपको फिगर दिया हुआ है इनमें से यहाँ पे इन इनको यूज करके अंदर यहाँ पे कौन सी आकृति यहाँ पे ए बी सी डी में से बनेगी, कहने का मतलब ये है। देखिए पहले वाले में अगर मैं देखता हूँ, देखिए ये वाली बनेगी नहीं क्योंकि सब क्या है बीच में लाइनें हैं, ये तो गलत हो गया आपका। ये ब्लॉक वाली भी नहीं बनेगी, ए एन बी में से एक बनेगी। अब आपको एक चीज़ यहाँ पे क्लियर लग रही होगी, देखिए जो ये वाला है, ठीक है, तो देखिए ये आपका अंदर यहाँ पे बन रहा है, ठीक है, ये वाला भी आपका यहाँ पे बन रहा है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे क्या हो रहा है, राइट हो रहा है, ठीक है। और नवासीवा क्वेश्चन, चलिए तो आगे बढ़ते हैं। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो देखते रहते हैं, जिस क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम नहीं। अब देखिए ये क्वेश्चन क्लासिफिकेशन के अंतर्गत मैंने करवा दिए हैं, आप उन वीडियोस को देखिए और आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कैसे इन क्वेश्चनों को बनते हैं करके। नाइन्टी थ्री क्वेश्चन है, ठीक है, आप लोग प्रैक्टिस कीजिए। अब देखिए ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन आ गया है, रमेश अमित का भाई है। अब इसको कैसे बनाते हैं, यहाँ पे रमेश हो जाएगा, रमेश और जनरेशन जो होगी अमित, ये क्या है, रमेश अमित का भाई है, तो रमेश क्या है, भाई है अमित का, ठीक है, मतलब रमेश क्या है आपका प्लस हो जाएगा, मतलब ये क्या है, भाई है, ठीक है। सुषमा सतीश की बहन है। अब सुषमा अमित इस बहन और सतीश का अभी रिलेशन छोड़ दो। अमित सुषमा का पुत्र है, जो अमित है सुषमा का पुत्र है, सुषमा ऊपर होगी, सुषमा फीमेल है आपकी, ठीक है, और सुषमा सतीश की सतीश की बहन है। अब यहाँ पे सतीश की बहन, सतीश की बहन क्या है, सुषमा है, ठीक है, ये हो गया। अमित सुषमा का पुत्र है, ये मैंने हो गया। देखिए जो अमित था ये आपका सुषमा का पुत्र था नीचे, ठीक है। सुषमा से रमेश का संबंध क्या है, जो ये सुषमा है ये दोनों भाई हैं और ये इसका बेटा है, तो ये भी इसका बेटा ही होगा ना यार रमेश, तो क्या हो जाएगा, पुत्र हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। बहुत आसान क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना होता है, बस थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना होता है। जनरेशन को सेम बनाइए, जनरे भाई हैं तो एक जनरेशन के हैं, माता एक जनरेशन ऊपर हो जाएगी, अगर दादा लोग होते तो वो एक जनरेशन और ऊपर हो जाते, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया होगा। पहले बोला था रमेश अमित का भाई है, तो रमेश और अमित भाई हो जाएंगे। जो मैंने जो प्लस और ये माइनस लिखा, ये क्यों लिखा, मतलब ये आपको आगे काम आएगा। जैसे आपके जो मेल होते हैं उनको प्लस कर दिया कीजिए, जो फीमेल होती है उनको माइनस कर दिया कीजिए, तो आपको पता चल जाएगा कि जो सुषमा थी वो फीमेल थी और जो सुरेश था वो आपका क्या था, मेल था, ठीक है। तो इसका पुत्र हो जाएगा, क्योंकि अमित पुत्र है तो अमित और रमेश भाई हैं, तो ये भी सुषमा का क्या हो जाएगा, पुत्र हो जाएगा, ठीक है। बहुत आसान होते हैं, कुछ नहीं करने होते, सिंपल क्वेश्चन यहाँ पे रहते हैं।
ठीक है। अब देखिए नाइन्टी फाइव में क्वेश्चन क्या है, जिस प्रकार सोलह, नौ और चार से दो सौ चौंतीस आया हुआ है, उसी प्रकार आपका यहाँ पे किस टाइप से सवाल आएगा वो आपको देखना होता है। प्लस कीजिए, माइनस कीजिए, गुणा कीजिए, ये आप लोग प्रैक्टिस करिए, ठीक है। सेम भी आपको यहाँ पर भी क्वेश्चन दिया हुआ है, नीचे देख सकते हैं, ठीक है। ये एक्स की वैल्यू यहाँ पे क्या आएगी वो आपको निकालनी है। जिस प्रकार ये चौबीस बना होगा बीच में, ठीक है, उसी प्रकार तिरसठ बना होगा इन सबसे बीच में, और यहाँ पे इन सबसे बीच में यहाँ पे क्या बनेगा वो आपको करना पड़ेगा। अगले वीडियो में आपको ले आऊँगा, अभी आपको यहाँ पे एक हिंट दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं दी गई श्रेणी में प्रश्न के स्थान पर, जैसे देखिए सी आया है, एफ आया है, एल आया है, आया है, एल आया है, ओ आया है, इसके बाद अगला क्या आएगा। अब एक चीज़ देखिए, सी का प्लेस वैल्यू कितनी होती है, तीन होती है, एफ की प्लेस वैल्यू सिक्स होती है, ठीक है। उसके बाद आई की प्लेस वैल्यू आएगी, एल की प्लेस वैल्यू आएगी और ओ की प्लेस वैल्यू आएगी। जितना इनमें डिफरेंस हो रहा होगा, ठीक है, जैसे एफ है, ठीक है, जैसे देखा A B C D, C आ गया तीन में, डी ई एफ तीन का डिफरेंस, तो एफ के बाद क्या आता है जी एच आई, तीन का डिफरेंस फिर आया है, फिर आई के बाद जे के एल, फिर तीन का डिफरेंस आ रहा है, फिर एल आ गया है, फिर आएगा एम पी क्यू, ठीक है, जैसे एम आ गया, एल आ गया, एल एम एन ओ आ गया, ठीक है, एन ओ, फिर पी क्यू आर, तो क्या आएगा आपका आर आएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा राइट हो जाएगा, ए आपका राइट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि तीन तीन का डिफरेंस आ रहा था तो हमने ये चीज़ें देख ली, तो यहाँ पे क्या आएगा, आर आएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ज़्यादा टाइम आपको मैं यहाँ समझाऊंगा नहीं, अब मैं क्या करता हूँ सीधे थोड़ा आगे बढ़ते हैं और चीज़ों को अपने ट्राई करते हैं, ठीक है। जैसे देखिए फिर से एक रिलेशन वाला क्वेश्चन आ गया, तो आप लोग इसको ट्राई करना, ठीक है। बाकी मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको जो रीजनिंग का कराऊंगा यहाँ पे चीज़ों को क्लियर करवा दूंगा किस टाइप से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो हम सीधे हिंदी की तरफ बढ़ते हैं, या फिर आपको मैथ के भी एक दो एग्जाम्पल समझाने हैं तो मैं मैथ के क्वेश्चन किस टाइप से आते हैं करके, ठीक है। ये आपकी रीजनिंग ही है मोस्ट ऑफ। अब यहाँ पे मैथ भी स्टार्ट होने लग जाएगी। तो ये क्वेश्चन है, आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिएगा या फिर पीडीएफ तो आप लोगों को मिल जाएगी, तो आप लोग वहाँ से प्रैक्टिस करना और क्वेश्चन का लेवल देखना। बाकी मैं अगले वीडियो में जो लेके आऊँगा वहाँ पे सब चीज़ों करवा दूंगा आपको, ठीक है। ठीक है, जैसे ये क्वेश्चन दिए हुए हैं, कोई टेंशन नहीं है, बहुत सिंपल क्वेश्चन रहेंगे, आपको ऐसे कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं आए पे, बहुत सिंपल क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। एक दो मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ यहाँ पे, रुकिए। देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन करवा रहा हूँ, देखिए कितने आसान क्वेश्चन होते हैं, कुछ भी नहीं करना होता है। देखिए वन फिफ्टी थ्री का क्वेश्चन जैसे दिया हुआ है, दो नल ए एन बी एक टैंक को क्रमशः अठारह घंटे और बारह घंटे में भर सकते कह रहा है। क्या दिया हुआ है, ए की वैल्यू दी हुई है अठारह घंटे, बी की वैल्यू दी हुई है यहाँ पे बारह घंटे। बहुत आसान है, दोनों का एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम निकालेंगे हमने क्या था छत्तीस आ जाएगा, क्योंकि अठारह दूनी छत्तीस, दो का भाग जा, अठारह का भाग दो बार जाएगा। मतलब वैल्यू आपका जो एलसीएम होता है वो क्या होता है, जिससे दोनों संख्याओं से क्या है इजिली कट जाए। अठारह से करेंगे तो तीन बार जाएगा, बारह तिया छत्तीस होता है, तो कितना मिल गया, दो और तीन मिल गया। अब क्या कह रहा है, यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए, अब एक साथ खोलना है और क्या कर रहा है, तो टैंक के भरने में कितना समय लगेगा? कुछ नहीं करना है, तो दो और तीन था, ये कितना हो जाएगा, दो प्लस तीन ये हो जाएगा आपका पाँच हो जाएगा, और ये कितना था आपका थर्टी सिक्स था, ठीक है। तो थर्टी सिक्स अपॉन फाइव करेंगे हम, तो पाँच का भाग दे देंगे थर्टी सिक्स में, तो पाँच सत्ते पैंतीस, सात बार जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दशमलव लग जाएगा, यहाँ जीरो बढ़ जाएगा, एक बचा था दस हो गया, तो पाँच दूनी दस, तो सेवन पॉइंट टू आपका आंसर आएगा। तो देखिए सेवन पॉइंट टू आवर में आपका एक भर जाएगा। कुछ नहीं था, बहुत सिंपल क्वेश्चन था, इतना आपको आना चाहिए, आपने टाइम एंड वर्क पढ़ा होगा, ठीक है। तो वहाँ पर भी मैं आपको जल्दी वीडियो लेके आऊँगा जहाँ बताऊँगा कि आपको किस किस के चैप्टर पे ज़्यादा फोकस करना है, कि आपको पेन, आपको अगर मैथ नहीं आती है, बिल्कुल ही मैथ नहीं आती है, फिर भी आप एक काम करेंगे, जो सेवेंटी फाइव क्वेश्चन है उसमें से तीस से पैंतीस क्वेश्चन आने का जो नंबर लाने का ट्राई करेंगे, जिससे कि आपके कट ऑफ में आने के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। मैं जल्दी कराऊंगा। देखिए इस क्वेश्चन में जैसे क्वेश्चन नहीं था, बहुत से क्वेश्चन ऐसे भी सिंपल क्वेश्चन भी आते हैं, इनमें पेन भी नहीं उठानी पड़ती है, ठीक है। अच्छा चलिए, तो यहाँ पे इसलिए मैं नहीं करवा रहा हूँ अभी, क्योंकि वो अलग से आपके लिए मैथ का पूरा सेशन रहेगा, तो आप वहाँ पे कंफ्यूज भी नहीं रहेंगे, ठीक है। तो बहुत आसान क्वेश्चन था, वन फिफ्टी थ्री क्वेश्चन। चलिए, तो अब मैं यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूँ, सिंपली मैं चल रहा हूँ हिंदी की साइड को, ठीक है। जैसे रीजनिंग के क्वेश्चन फिर से आ गए हैं, अगले वीडियो में करवा देंगे। चलो यहाँ पर भी समझा देता हूँ आपको, चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम प्रैक्टिस ही कर रहे हैं यहाँ पे। देखिए वन एटी वन में क्या दिया हुआ है, देख सकते हैं, पहले में एरो यहाँ पर थे, ठीक है, यहाँ एरो थे, फिर ये ऊपर चले गए, फिर यहाँ आ गए, फिर अगले वाले में नीचे चले गए, अब अगले वाले में फिर यहाँ आ गए, तो अगले वाले में आपको ऊपर जाना, फिर से कहाँ जाएंगे, ऊपर जाना चाहिए था, यहाँ पे, यहाँ पे जाना चाहिए था, ठीक है। ऊपर जाएंगे तो एरो इस टाइप से आएगा, तो देखिए ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे ऊपर है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। अगले वाले में देखिए, देखिए यहाँ पे आपका ही था, एक बढ़ा, फिर दो बढ़ गए, फिर तीन बढ़ गए, फिर चार बढ़ गए थे, यहाँ पे पाँच, अब अगले वाले में छः बढ़ने चाहिए, ठीक है। तो छः वाले में कौन से हैं, तो ऑप्शन नंबर बी देखिए, बी में आपके छः हैं, कितने हैं, छः हैं, तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। बहुत आसान होते हैं। अब अगले में देखिए क्या कह रहा है, वन एट्टी थ्री में क्या कह रहा है, पहले में देखिए यहाँ सा, फिर ये सेम ऐसे रहा, फिर नीचे चले गया, फिर ये ऐसे चले गया, अगले में यहाँ आ गया। तो अब इसके बाद जो अगला फिगर, ये देखिए ये फिगर था, ये फिगर यहाँ आ गया, अगला फिगर कैसा बनेगा, ये वाला आएगा, ठीक है, ये फिगर आ गया है, और इसमें किस टाइप से बनाएंगे हम, ये वाला बनाएंगे, ठीक है। तो option number, sorry option number A यहाँ पे राइट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी नहीं है, ध्यान देना, ये गलती से हो गया, ऑप्शन नंबर ए रहेगा, ठीक है। चलिए हम इनको तो करते रहेंगे बाद में धीरे धीरे, अब हम हिंदी स्टार्ट करते हैं अपनी यहाँ से, ठीक है। चलिए देखिए सामान्य हिंदी क्वेश्चन, आस्तिक का विलोम शब्द क्या रहता है, ठीक है, जो आस्तिक है इसका विलोम शब्द क्या रहेगा, अस्त, अंत, अस्त या अर्थ या उदय या नास्तिक। तो आस्तिक का क्या रहता है आपका, नास्तिक रहता है, क्या रहता है आपका, नास्तिक रहता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी क्या रहेगा आपका, राइट रहेगा, ठीक है। चलिए अगला है दो सौ दोवां क्वेश्चन है, मेघ आए बड़े बंठन के संवर के, उपरोक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है, ठीक है। मेघ आए बड़े बंठन के संवर के, तो इसमें जो रहे वो रहेगा, तो ये रहेगा आपका मानवीकरण अलंकार यहाँ पे रहेगा आपका, ठीक है।
दो सौ तीनवा क्वेश्चन है, यथाशक्ति यथाशक्ति शक्ति के अनुसार में कौन सा समास है? ठीक है, तो इसमें रहता है आप, आपका अव्ययीभाव समास रहेगा। एक और अज अजगरही लखी, एक और मगराय, विकल बटोही बीच ही परियो मूर्छा जाए। इसमें भी बोला गया कि कौन सा रस है यहाँ पे, ठीक है। देखिए बहुत से बच्चे कहेंगे कि सर सिलेबस में ये दिए नहीं है, छंद रस कारक वगैरह नहीं दिए हैं और कमेंट्री बहुत आ रहे हैं। देखिए अब आयोग ने जो सिलेबस दिया हुआ है सिलेबस में चीज़ें नहीं दी हुई हैं, बट अगर एग्जाम में अगर ये चीज़ें डाल देता है तो आप लोग क्या करिए, आपके पास टाइम है, अभी एक महीना तो है नहीं, आपके पास पूरे चार से पाँच महीने बचे हुए एग्जाम के लिए, ठीक है। तो पढ़ लीजिएगा, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं तो आप ही के लिए सहूलियत है क्योंकि आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। फिर आप अगर फिर आप एक्सक्यूज देंगे सर सिलेबस में नहीं था हमने नहीं पढ़ा, पर फिर आयोग को कुछ बोल नहीं सकते हैं क्योंकि सिलेबस में तो नहीं है, एक चीज़ सिंपल है। बट आप लोग फिर भी इन चैप्टर कीजिए, ज़्यादा टाइम नहीं है, तीन से चार चैप्टर ही है और टाइम है आपके पास, तो आप इन चैप्टर को पढ़ सकते हैं। कारक आसान होते हैं, अब आपके पास जो समास है समास भी आप देख सकते हैं, चार पाँच टाइप के समास पढ़ने हैं आपको, ठीक है। दो सौ पाँचवा क्वेश्चन है, लौकिक का विलोम शब्द क्या रहता है? लौकिक का विलोम होता है आपका अलौकिक होता है, ठीक है। आर प्रत्यय के शब्द बनेंगे। अब देखिए उपसर्ग क्या होते हैं, शब्द के फर्स्ट में लगते हैं और जो प्रत्यय होते हैं ये अंत में लगते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आर की बात कर रहा है, लोहार, सुनार, देनदार, देनदार, ठीक है, दार आ रहा है और आर आ रहा है, याद रखिए लोहार में आर आ गया, ठीक है, सुनार में आर आ गया, तो ये भी आपका ठीक है, तो ए एन बी, बट देनदार में आर नहीं आता है, ठीक है। पंडित जी हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे, वाक्य में पंडित जी अक्षर कौन सी संज्ञा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछता है हमेशा। अब देखिए हम किसकी बात कर रहे हैं, हम जवाहरलाल नेहरू जी को पंडित जी कहते हैं, तो यहाँ पे एक व्यक्ति की बात चल रही है ना, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। किसी व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं ना हम लोग, कि मतलब पंडित जी क्या थे, एक व्यक्ति थे, अब उनका नाम पंडित जी रख दिया गया था, नाम तो उनका अलग था, तो व्यक्तिवाचक यहाँ पर संज्ञा हमारी क्या हो जाएगी, राइट हो जाएगी। प फ ब भ प फ ब हिंदी वर्णों के रिक्त स्थानों में क्रम से कौन से अक्षर आएंगे? देखिए प फ ब भ म, ऑप्शन नंबर ए, तो यहाँ पे ब आता है और भ आता है। मैंने बहुत अच्छे से इसकी वीडियो बनाई हुई है, वर्णमाला के चार लेक्चर लिए हुए हैं और वहाँ पे आपकी चीज़ें सब क्लियर हो जाएंगी, आप जाके उनको देख सकते हैं। अगला है, वे शब्द चुनिए जो पुरुष और स्त्री दोनों के लिए प्रयुक्त होते हैं, ठीक है, सचिव, प्रोफेसर, तो ऑप्शन नंबर दोनों हो जाएंगे, सी हमारे यहाँ पे क्या जाएगा, राइट हो जाएगा। अगला है, मोटापा और बुढ़ापा शब्द में प्रत्यय है, मोटापा बुढ़ापा, पा लास्ट में क्या आ रहा है, पा आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। हिंदी में वर्ण वर्ण में स्वराक्षर को चुनिए, ठीक है, हिंदी के अंतर्गत क्या है, स्वर की बात कर रहा है यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर डी स्वर हो जाएंगे, ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा, स्वर हो जाएगा यहाँ पे। अगला है, मनुष्य, गाय, नदी आदि में किस संज्ञा का बोध होता है? देखिए मनुष्य क्या है, गाय क्या है और नदी क्या है, ठीक है, ये व्यक्तिवाचक है, भाववाचक है या फिर जातिवाचक है। तो यहाँ पे एक चीज़ एक कॉमन होगी आपको, ये सब जातियाँ हैं, मनुष्य भी जाति है, गाय भी जाती है, नदी भी जाती है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। एक प्रत्यय किन शब्दों में है?
नैतिक, धार्मिक, सामाजिक, तीनों में है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देखिए बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि हिंदी इतनी टफ आ रही है। हाँ, बट आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे। आप टेलीग्राम पे जा, आप जाके प्लेलिस्ट में जाके मेरी देख सकते हैं, हिंदी के मैं हर चैप्टर के यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, चाहे तीन सौ से चार सौ क्वेश्चन करवा रहा हूँ, जो कि यहीं से आएंगे। आप उनको एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं एक से दो बार, तो आपके क्वेश्चन नहीं छूटने वाले हैं, ठीक है। दो सौ चौदहवां है, जिन, जिस सर्वनाम में किसी निश्चित व्यक्ति, प्राणी या वस्तु आदि का बोध नहीं होता है वह कहलाता है। मतलब क्या कह रहा है, बोध नहीं होता है कह रहा है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, तो उसे कहते हैं अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, ठीक है। सही युग्म का चयन करना है। मैं गया था भूतकाल, शायद वर्षा होगी भविष्यकाल, मैं जाता हूँ वर्तमान काल, और ये सभी सही हैं। तो क्या है, आप सभी सही हैं। जो मैंने कर चुका हूँ वो भूतकाल की बात है, भविष्य की बात कर रहा है कि वर्षा होगी तो भविष्य की बात कर रहा है, और मैं जा रहा हूँ, जाता हूँ, तो ये क्या है, वर्तमान की बात चल रही है, ठीक है। दो सौ सोलहवां क्वेश्चन है, संबंध बोधक अवयव का उदाहरण है। अब किसकी बात कर रहा है, संबंध बोधक की बात कर रहा है। मैं घर से दूर पहुंच गया था, ये आपका संबंध बोधक है, ठीक है। अपादान कारक के उदाहरण क्या क्या हैं, किसकी बात कर रहा है, अपादान कारक की बात कर रहा है। राम मथुरा से आज ही गया, पेड़ से क्या कह रहा है, पेड़ से सेब गिरे, तो दोनों ए एंड बी आपके अपादान कारक से है। गिरना, जहां पे क्या होता है, अलगाव का भाग होता है, मथुरा से गया, अलग हो रहा है मथुरा से, और पेड़ से पत्ते गिरते हैं, ऐसे ऐसे सेब गिरते से, ठीक है, अपादान से, इसको याद रखना। जहाँ पे अलगाव हो रहा है, अलग होने की बात चलेगी, वहां पे हमेशा अपादान की बात होगी, ठीक है। तो ए एंड बी यहाँ पे राइट हमारे हो जाएंगे। जल्दी मैं अब कारक भी करवाऊंगा आपको, ठीक है। दो हज़ार, सॉरी, अगला क्वेश्चन है दो सौ अठारहवां क्वेश्चन है यहाँ पे, जो पद क्रिया के काल या समय की विशेषता बताता है उसे क्या कहते हैं, ठीक है। तो इसको कहा जाता है आपका कालवाचक क्रिया, ठीक है। दो सौ उन्नीसवां है, जीवित का विलोम शब्द क्या हो जाएगा, जीवित का आपका हो जाएगा मृत हो जाएगा। लघुत्तम शब्दांश हैं जो शब्द के प्रारंभ में लगकर नए शब्दों का निर्माण करते हैं, ठीक है। जो उपसर्ग होते हैं ये शब्द के जब नए, नए शब्द के आगे लगते हैं, ठीक है, और ये नए शब्द का निर्माण करते हैं उनको उपसर्ग कहते हैं, और लास्ट में जो लगते हैं उनको प्रत्यय कहते हैं, ठीक है। सुबोध, सुगम, सुपुत्र में उपसर्ग है, क्या है आपका, सु है, क्या है देखिए, सुपुत्र, सुगम, सुबोध, तो सु आपका क्या है, उपसर्ग है यहाँ पे। सागर का पर्यायवाची शब्द नहीं है कह रहा है, ठीक है। इसमें से सागर का पर्यायवाची कौन सा नहीं होगा, शिवाधर नहीं होगा। बाकी सिंधु, रत्नाकर और पयोधि क्या होते हैं, पर्यायवाची होते हैं सागर के। परतंत्र का विलोम शब्द क्या हो जाता है, ठीक है, जो परतंत्र है इसका हो जाएगा आपका स्वतंत्र हो जाएगा। उपसर्ग अनु के उदाहरण क्या है, अनुकरण उपसर्ग है, अनुवाद उपसर्ग है, अनुचर उपसर्ग है। Option number C, option number D आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा, ठीक है। अनपढ़ में उपसर्ग कौन सा है, अन, अन क्या है आपका एक यहाँ पे उपसर्ग है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। मेरो मन अनत कहाँ सुख पावे, जैसे उड़ी जहाज का पंछी पुनि जहाज पे आवे, सूरदास प्रभु कामधेनु तजी छेरी कौन दुहावे। उपरोक्त में से कौन सा रस यहाँ पे बोला गया है, ठीक है, ये आपका शांत रस है यहाँ पे।
अपने पैरों पर खड़ा होना मुहावरे का अर्थ क्या है? ठीक है, अपने कहते हैं ना स्वावलंबी हो गया, अपने पैरों पर खड़ा हो गया है, तो इसका मुहावरे का अर्थ है ऑप्शन नंबर सी स्वावलंबी होना। अगला है, मान न सम्मान मैं तेरा मेहमान लोकोक्ति का अर्थ क्या है? बार बार मेहमान आना, अच्छा मेहमान, जबरदस्ती गले पड़ना, मेहमान का स्वागत करना। ठीक है, लोकोक्ति पूछी जाती है एग्जाम में, तो जबरदस्ती किसी गले पड़ने को कहा जाता है कि मान न सम्मान मैं तेरा मेहमान। ठीक है, दो सौ उनतीसवां क्वेश्चन है, तनकर भाला यूं बोल उठा, राणा मुझको विश्राम न दे, मुझको बेरी से हृदय छोप, तू तनिक मुझे आराम न दे। उपरोक्त पंक्ति में से कौन सा रस यहाँ पे दिया गया? देखिए उपरोक्त पंक्ति को पढ़ने से लग रहा है कि यहाँ पे एक वीर की बात चली है, वीर रस की बात हो रही है। ठीक है, हाथी जैसी देह है, गेंडे जैसी खाल, तरु तरबूजे सी खोपड़ी, खरबूजे से गाल। उपरोक्त पंक्ति में कौन सा रस यहाँ पे दिया हुआ है? तो यहाँ पे यह क्या है, एक हास्य रस की बात कर रहा है। ठीक है, दो सौ इकतीसवां है, जीती मक्खी नहीं निकली जाती लोकोक्ति का मतलब क्या? मतलब कह रहा है कि जो जीती मछली होती है, जिंदी मछली जो जो मक्खी होती है, नॉट मछली, ठीक है, नहीं निकली जाती है। ठीक है, इसका मतलब है कि जानबूझकर गलत काम नहीं किया जाता। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट हो जाएगा। शुद्ध वाक्य का चयन करना है, असल गाय दूध नहीं, ये गलत है आपका, यह गाय का असली दूध है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा, ये आपका सही लग रहा है, यह गाय का असली दूध है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निस दिन बरसत नैन हमारे, सदा सहे सदा रहे पावस ऋतु हम पे, जपते श्याम सिदारे। तो उपरोक्त में से कौन, उपरोक्त में कौन सा रस है यहाँ पे? तो ये आपका वियोग श्रृंगार रस है यहाँ पे। देखिए श्रृंगार यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, जो श्रृंगार लिखा जाता है वो आपका ऐसा लिखा जाता है, मैंने पहले आपको कहा था। ठीक है, सही युग्म का चयन करना है। चौराहा में द्विगु समास है। ठीक है, जो चार मतलब जहाँ पे अंक की बात करते हैं हम, चार तिराहा मतलब तीन चीज़ों, तीन जैसे शब्द कोई आते हैं, ठीक है, संख्या वाले, तो यहाँ पे बोला कि शुद्ध की बात कर रहा है। चौराहा द्विगु समास, पुस्तकालय में तत्पुरुष समास, ये भी सही है, ये भी सही है। काली मिर्च में क्या है, कर्मधारय समास है, काली मिर्च की बात, काली की क्या कर रहा है, मिर्च की यहाँ पे विशेषता बता रहा है। ठीक है, तो ये सभी सही है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। बहुव्रीहि समास के उदाहरण हैं। ठीक है, तो बहुव्रीहि का उदाहरण कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका नीलकंठ भी है, गिरधर भी है, दशानन भी है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि सबका अलग मीनिंग निकलता है। मतलब बहुव्रीहि में क्या होता है, शब्दों का मीनिंग ही तीसरा मीनिंग हो जाता है। ठीक है, ये हम करेंगे, समास जब करेंगे तो क्लियर चीज़ें आपको हो जाएंगी। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को, जो बेल आइकन होती है उसको प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। साथ में टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, sumit murari के नाम से आपका टेलीग्राम है, ठीक है, मुरारी सुमित नाम से होगा, तो आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको अपडेट मिल जाते हैं। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, एक गद्यांश दिया हुआ है। अब देखिए गद्यांश हम पढ़ेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, ये आपको पीडीएफ मिल जाएगी, तो गद्यांश को आप लोग खुद से ट्राई करेंगे यहाँ पे। ठीक है, इसका आंसर आप लोग बताएंगे, चलिए मैं इसका आंसर भी नहीं दे रहा हूँ क्योंकि गद्यांश को पढ़ेंगे फिर टाइम लग जाएगा। ठीक है, तो गद्यांश में होता क्या आपको पता है, आपको ये गद्यांश पूरा पढ़ना पड़ेगा, इसका एक शीर्षक होगा और इसके अंदर क्या बातें की हुई हैं, तो यहाँ पे सिंपली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे इस गद्यांश का उचित शीर्षक क्या है, जब आप इस गद्यांश को पढ़ेंगे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि इसके इसके बारे में ये यहाँ पे बात कर रहा है, ठीक है। चलिए, तो ये क्वेश्चन थे आपके दो सौ इकचालीस इकचालीस तक, ठीक है। तो हम दो सौ बयालीस से आगे बढ़ेंगे। भाषा के लघुत्तम सार्थक खंड हैं जो शब्द के अंत में जुड़कर नए शब्दों का निर्माण करते हैं, ठीक है। अब क्या कह रहे हैं, अंत में जो लग रहे हैं कह रहा है, ठीक है। अब इस चैप्टर से ना काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ये प्रत्यय होते हैं, प्रत्यय उपसर्ग में से बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ प्रत्यय उपसर्ग को अच्छे से कर लेना। अभी आपने खुद ही देख लिया है, आज से दस क्वेश्चन आ चुके हैं इस चैप्टर से, ठीक है। जो बात लोगों से सुनी गई हो के लिए एक शब्द क्या होता है, ठीक है। तो इसके लिए जो एक शब्द की बात करते हैं वो होता है आपका अश्रुति या किंवदंती कहते हैं, ठीक है। अगला है शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। अब देखिए मैंने इससे पहले आपको वर्तनी भी करवा दी हुई है, तो यहाँ से क्वेश्चन बढ़ते हैं। तो आविष्कार शब्द, आविष्कार कैसे लिखा जाता है, इस टाइप से आविष्कार लिखा जाता है, ठीक है। सप्ताह में होने वाला के लिए है साप्ताहिक, क्या होता है आपका, साप्ताहिक होता है। अक्कड़ प्रत्यय शब्द देखिए, फिर से प्रत्यय के शब्द आगे, तो क्या देखिए घुमक्कड़ में अक्कड़ आ रहा है, भुलक्कड़ में अक्कड़ आ रहा है, पियक्कड़ में अक्कड़ आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। दो सैंतालीसवां क्वेश्चन है, सबसे समानाधिकार पर विश्वास के लिए एक शब्द है, सब सबके समानाधिकार के लिए, ठीक है। तो इसके लिए आपका जो एक शब्द आता है वो कौन सा आता है, ये आता है समाजवाद कहा जाता है। निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध नहीं है, स्टुधार्य, जिज्ञासु, ज्वालामुखी, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसमें से कौन सा शुद्ध नहीं है, तो देख सकते हैं आपका जो इष्टधार्य गलत है, ठीक है, शुद्ध नहीं है आपका। बुरे मार्ग पर चलने वालों के लिए एक शब्द क्या रहता है, क्या कह रहे हैं, बुरे मार्ग पर चलने वाले वाला के लिए एक शब्द क्या होता है, तो ये होता है आपका कुमार, ठीक है, कुमारगामी। स्त्री के लिए पर्यायवाची शब्द क्या होता है, कांता, करी, नारी, ए एन सी। तो इसमें रहते हैं आपके ऑप्शन नंबर डी रहेगा, ये रहेगा आपका कांता और नारी, ठीक है। अग्नि के पर्यायवाची हैं अनल, पावक, हुतासन, ऑप्शन नंबर डी सभी के सभी होते हैं। दो सौ बावनवा क्वेश्चन है यहाँ पे, वाजी हय किसके पर्यायवाची हैं, तो ये है आपके अस्सु के हैं, ठीक है। पर्यायवाची शब्द और विलोम शब्द जो है और एक शब्द हो गए, पर्यायवाची हो गए, डेली बेसिस पे पाँच पाँच दस दस याद करिए, लास्ट में आपको लोड नहीं आएगा। अभी कह रहा हूँ, पाँच महीने पहले कह रहा हूँ, फिर बाद में मत बोलना सर याद नहीं हो रहे हैं। और मैं अभी से कह रहा हूँ चीज़ों को पाँच से दस डेली बेसिस पे याद करने का ट्राई कीजिए। याद नहीं भी कर रहे हैं, डेली पढ़ेंगे तो एंड ऑफ the आपको याद होने ही वाले हैं, ठीक है। तो खाली पढ़ भी लीजिए एक बार उनको। दो सौ तिरपनवा है, दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से नए शब्द बनाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है। अब यहाँ पे शब्दों का मेल कह रहा है, किसकी बात कर रहा है, शब्दों के शब्दों के मेल की बात कर रहा है, तो ये बंदे समास होता है, ठीक है।
काव्य की शोभा बढ़ाने वाले शब्दों को क्या कहा जाता है? इनको आपका देखिए क्या कह रहा है, काव्य की शोभा बढ़ा रहे हैं, ठीक है, तो इनको क्या जाता है, अलंकार कहा जाता है। त्रुटिपूरक शब्द के लिए देखिए, त्रुटिपूरक के लिए देखिए ऑप्शन नंबर डी, हम कुछ लिखते हैं तो त्रुटि आती है तो हम क्या करते हैं, इस टाइप से हाइफन लगाते हैं, तो ये आपका डी हो जाएगा, ठीक है। ये भी मैंने करवा रखा है, विराम चिन्ह मैंने करवाए हैं, अच्छे से करवाए हैं दो वीडियो में, और क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करवाई है, आप वो भी जाके देख सकते हैं। शीला ने एक पुस्तक मांगी और वह उसे मिल गई, यह वाक्य है, ठीक है। तो ये शीला ने क्या किया, एक पुस्तक मांगी है और अब देखिए और आ गया है बीच में, तो ये सरल वाक्य तो होगा नहीं, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, संयुक्त वाक्य हो जाएगा। विशिष्ट शब्दों के के प्रयोग से काव्य के सौंदर्य में जब वृद्धि हो तो वहाँ माना जाता है, ठीक है, तो ये माना जाता है आपका शब्द अलंकार माना जाता है। सिर मुड़ाते ही ओले पड़े लोकोक्ति का अर्थ क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट लोकोक्ति है, ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। कार्य आरंभ होते ही मुसीबत आ जाती है, मतलब कहने कि सिर जैसे मुड़वाया और ओले गिर गए, तो मतलब कार्य जैसे आरंभ होता ही होते ही मुसीबत आ पड़ी, ठीक है। निम्न में से संकर शब्द का चयन कीजिए। अब देखिए संकर शब्द जो होते हैं, ये भी अभी चैप्टर मैंने करवाया नहीं है, जल्दी मैं करवाऊंगा इसको, ठीक है। तो ये इसमें से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा रेलगाड़ी भी आपका संकर शब्द है, पानदार भी, छायादार भी, ऑप्शन नंबर डी, जिसमें हिंदी और कह सकते हैं अंग्रेजी दोनों होते हैं, उनको संकर शब्द कहा जाता है, ठीक है। निम्न में से देशज शब्द का चयन कीजिए, फुटबॉल, क्रिकेट, खाट। तो देखिए जो खाट है तो ये आपका क्या है, देशज शब्द है, बाकी क्रिकेट और फुटबॉल ये बाहर से आए हुए शब्द हैं, विदेश शब्द है, तो देशज शब्द आपका खाट है, लोटा हो गया, ठीक है, पगड़ी हो गया, ये रिलेटेड जो क्वेश्चन होते हैं याद रखना। फिर से यहाँ पे देखिए गद्यांश वाला क्वेश्चन आ गया है, ठीक है, एक मतलब शब्द इसके अंतर्गत चीज़ों को आपको करना पड़ेगा दो सौ पैंसठ तक, ठीक है। तो इससे हम दो छियासठ से आगे बढ़ेंगे, बाकी टेलीग्राम से आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अगला है दूर की बात सोचने वालों के लिए शब्द है, ठीक है। क्या होते हैं, जो दूर की बात सोचने वाला होता है, जो दूर के बारे में सोचता है यहाँ पे, तो दूरदर्शी होता है। अब टेलीस्कोप तो होगा नहीं, अनंत भी नहीं होगा, दूर सोची होगा, तो इसको कहते हैं आप, इसको आप क्या कहेंगे, इसको कहते हैं दूरदर्शी कहते हैं, मतलब जो दूर की सोचता है उसको दूरदर्शी कहा जाता है, ठीक है। अगला है अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। हम और तुम इस पर विचार करेंगे, हम तुम और कंचन रात घूमी थी, सीमा कल बनारस जाएगी, रमेश और सुरेश जा रहे हैं। तो इसमें से क्या करना है, अशुद्ध वाक्य का चयन करना है। अब आपको देखते ही लग रहा होगा कि हम तुम और कंचन रात घूमी थी, तो ये ये ऐसा नहीं होता है, अपने आप को लास्ट में रखना होता है, तो ये हो जाएगा आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। दो सौ अड़सठवां है संज्ञा और सर्वनाम बताने वाले रूप को क्या कहते हैं, ठीक है। जो संज्ञा सर्वनाम बताते हैं इनको कहते हैं सर्वनाम को विशेषता, संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वालों को विशेषण कहते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। मधुबन की छाती को देखो सूखी कितनी इसकी कलियां, उपरोक्त पंक्तियों में से कौन सा अलंकार यहाँ पे दिया हुआ है, तो ये दिया है श्लेष अलंकार यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, राजकुमार पुस्तकालय तथा ध्यानमग्न में कौन सा समास है? अब समास की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका तत्पुरुष समास है, ठीक है। फिर से यहाँ पे गद्यांश दे दिया गया है, इसको पढ़ के फिर से आपके इस टाइप क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए थे पहले एग्जाम में, ठीक है, तो ये आपको थोड़ा देखना पड़ेगा, ये होते कुछ नहीं है, मतलब पढ़ने के बाद ही डायरेक्टली आप सॉल्व इनको कर सकते हैं। अगला है दो सौ छिहत्तरवां, जो विशेषण विशेष्य की संज्ञा या गणना का बोध कराएं वह क्या कहलाते हैं? ठीक है, इनको कहते हैं संख्यात्मक विशेषण कहलाते हैं, ठीक है, तो संख्या गणना जो कहते हैं। कुछ शब्द विशेषणों को भी विशेषता बताते हैं, ऐसे शब्दों को क्या कहते हैं? कुछ शब्द क्या होते हैं, विशेषणों की भी विशेषता यहाँ पे बताते हैं, ठीक है, इनको कहते हैं प्रविशेषण कहते हैं। निम्न में से भविष्यकाल के वाक्य को चुनिए। अब भविष्य की बात कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। मैं कल बनारस गया था, नहीं भविष्य के बोल रहा है। सीता गाना गाएगी, हाँ गाना गाएगी, भविष्य की बात हो रही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी रहेगा यहाँ पे। शुद्ध शब्द का चयन कीजिए, वधु, मृग, अनुग्रहित या फिर ये सभी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा, अनुग्रहित भी सही है, मृग भी सही है और वधु भी सही है। जगन्नाथ का संधि विच्छेद क्या होता है? देखिए मैंने जो इसको आपको संधि विच्छेद चल रहा है मेरा चैप्टर जो सीरीज चल रही है, ठीक है, उसमें तो यहाँ पे जगन्नाथ का मैंने आपको बताया था, ठीक है। मैंने कहा था कि जगत याद रखना, जगत में क्या आएगा यहाँ पे, अनंत आएगा और प्लस नाथ आएगा, तो जगन्नाथ, तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। दो सौ इक्यासी वह मनोभाव किस शब्द का संधि विच्छेद है? मनोभाव ऑप्शन नंबर बी का है, ठीक है। तो देखिए आप संधि के रक्षा देखिए तो आपको चीज़ें प्रैक्टिस में आसान लगने लग जाएंगी, ठीक है। जिन शब्दों के अर्थ में समानता हो उन्हें क्या कहते हैं? आप शब्दों के अर्थ की समानता की बात कर रहे हैं तो इसे कहते हैं पर्यायवाची शब्द कहते हैं, आपको पता ही है, ठीक है। अशुद्ध शब्द का चयन करना है, कर्मधारय, उत्पात, उत्पात, देखिए उत्पात सी सही लिखा हुआ है, और सॉरी उत्पात शब्द क्या कह रहे हैं, अशुद्ध शब्द का चयन करना है ना यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर देखिए कर्मधारय और उत्पात सही है, उत्पात गलत है, ठीक है, अशुद्ध है। अगला क्वेश्चन है, परमेश्वर का संधि विच्छेद क्या होता है? परमेश्वर होता है, क्या होता है? परम ईश्वर हो जाता है, परम ईश्वर, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। फिर से गद्यांश का चैप्टर आ गया, देखिए ये क्वेश्चन कुछ ज़्यादा ही पूछे गए हैं, ठीक है, 2016 में। अब ऐसा नहीं है कि यही पूछे जाएंगे, ये आपको आइडिया है, बट आप रेडी है ना हर चीज़ के लिए, ठीक है, कुछ भी यहाँ पे पूछ सकता है एग्जाम में। चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। असत्य युग्म का दो सौ अस्सीवां क्वेश्चन, दो सौ नब्बेवां क्वेश्चन क्या है आपका, ठीक है। अशुद्ध युग्म का चयन करना है। प्रतिधन एक, प्रत्येक, इसमें आपकी यण संधि है, सही है ये तो आपका। प्रति प्लस उपकार, प्रत्युपकार, यण संधि है, ये भी सही है। पितृ प्लस आज्ञा, पितराज्ञा, यण संधि, ये भी सही है, बट ऑप्शन नंबर सी गलत है। अत्यधिक, ठीक है, अत्यधिक में आपका नहीं गलत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है टू नाइन्टी वन, निम्न में से किसमें दीर्घ संधि नहीं है? किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे, दीर्घ संधि नहीं है कह रहा है। देखिए पहला दिया हुआ है दिग्गज, तो इसमें आपकी क्या है, दीर्घ संधि नहीं है। बाकी मतानुसार यहाँ पे दीर्घ संधि है, रजनीश यहाँ पे दीर्घ संधि है, देवालय यहाँ पर भी आपकी दीर्घ संधि है, ठीक है। टू नाइन्टी टूवा क्वेश्चन है, सॉरी, निम्न में से यौगिक शब्द का चयन कीजिए। सेना प्लस पति सेनापति हो गया, ठीक है। चतुराई चतुर प्लस आई ये भी सही है, अनुशासन अनु प्लस शासन ये भी सही है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। कामदेव के पर्यायवाची शब्द क्या है? कामदेव क्या है? अनंग हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से गुण संधि का उदाहरण है। किसका गुण संधि की बात कर रहा है? महोदय महाप्लस उदय, महर्षि महाप्लस ऋषि, सुरेंद्र सुर प्लस इंद्र, ये सभी। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी राइट हो जाएगा, सभी क्या है? गुण संधि के उदाहरण है। टू नाइन्टी फाइववा क्वेश्चन है, निम्न में से व्यंजन संधि का उदाहरण चुनिए। व्यंजन की बात कर रहा है, सु प्लस आगत स्वागत, उमेश उमा प्लस ईस, सद्गुण सत प्लस गुण, बी व बी व सी दोनों। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका सद्गुण, ठीक है। टू नाइन्टी सिक्स है, शब्द वे होते हैं जिनमें लिंग वचन कारक काल के पक्ष में कारण परिवर्तन होता है, तो इनको क्या कहते हैं? विकारी कहते हैं, प्रक्रिया कहते हैं, कारी कहते हैं, इनमें से कोई नहीं कहते हैं, ठीक है। तो इनको विकारी शब्द कहा जाता है, ठीक है। विकारी शब्द वे होते हैं जिनमें लिंग वचन काल काल के पक्ष में के पक्ष के कारण परिवर्तन आता है, उनको विकारी शब्द कहा जाता है। टू नाइन्टी सेवन क्वेश्चन है, गणेश का पर्यायवाची शब्द नहीं है कह रहा है यहाँ पे, ध्यान देना, नहीं की बात कर रहा है, ठीक है। तो लंबोदर, मुवकवासक, एकंद है, बस पीताम्बर नहीं होता है। शुद्ध वाक्य का चयन करना है, स्त्री पुरुषों के समूह देखती थी, स्त्री पुरुषों के समूह देखने की, की बनता था, स्त्री पुरुषों का समूह देखते ही बनता था। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आपको राइट लग रहा है, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला है, मिट्टी खराब होना मुहावरे का अर्थ क्या है? बुरा हाल होना, उसर जमीन, गंभीर बीमारी, अवस्था, ठीक है। तो मिट्टी खराब होना मतलब बुरी हालत होना, बुरी हालत में होना। लास्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा आज का, तो पर वारो उर्वशी सुन राधिके सुजान, तू मोहन के उर्वशी है उर्वशी सम्मान। तो इसमें कौन सा अलंकार है ये पूछा गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी इसमें आपका यमक अलंकार है। तो देखिए आपको इससे एक आइडिया मिला होगा कि आपको देखिए सिलेबस में कारक नहीं है तो कारक पढ़ना पड़ेगा, अलंकार की बात है अलंकार पढ़ने पड़ेंगे, छंद और रस की बात कर रहा है वो भी आप देख लीजिएगा, ठीक है। कारक हो ही गया है, बाकी और तो सिलेबस में है ही, आपको ये चीज़ें पढ़नी है। और साथ में आपने देखा उपसर्ग प्रत्यय से बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आपकी पर्यायवाची शब्द और विलोम शब्द पूछे ही जाते हैं, एक शब्द, लोकोक्तियाँ, संधि हो गया, वर्णमाला हो गया। तो धीरे धीरे सब चैप्टर कवर कीजिएगा, बहुत टाइम है। हिंदी को अगर आप डेली बेसिस पे एक दो घंटा भी देते हैं तो आपका आराम से सिलेबस यहाँ पे कवर हो जाएगा और प्रैक्टिस भी एक अच्छी खासी हो जाएगी। साथ में मैं भी डेली बेसिस पे आपके इसलिए क्लास करता हूँ, आधे घंटे क्लास होती है कि आपके मैक्सिमम वहाँ पे प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। तो I hope आपको एक आइडिया मिला होगा पेपर से। पीडीएफ आप डाउनलोड कर लेना, ये जो आपके मैंने यहाँ पे छोड़े गए थे क्वेश्चन, ये आप लोग खुद प्रैक्टिस करेंगे यहाँ पे, क्योंकि ये इसको पढ़ने के बाद ही यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं इसमें, ठीक है। तो I hope आपको चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। बाकी आप प्लेलिस्ट में जाके इन वीडियोस को देख सकते हैं और चीज़ों को एंजॉय कर सकते हैं, ठीक है। तो और साथ में आप Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, यहीं पे आपको Sumit Murari नाम Telegram Channel है, यहीं पे आपको अपडेट मिलते रहती हैं और पीडीएफ मिल जाती है, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो को पसंद I like कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। साथ में प्लेलिस्ट बनी हुई है, ठीक है, वो मैंने आपको दिखाई दी थी स्टार्टिंग में, तो आप उन वीडियोज़ को भी जाके देख सकते हैं जहाँ पे विंसेरेर बुक है। और साथ में ही मैंने आज मंथली करंट अफेयर भी करवाता हूँ मैं, तो मंथली करंट अफेयर की वीडियो डाली हुई है जहाँ पे एक घंटे के अंतर्गत आपको पूरा मंथ का करंट अफेयर यहाँ पे कवर हो जाता है। तो ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।